हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय गणित के NAS Practice Paper के कार्यपत्रक तीन को सॉल्व करेंगे। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, दिए गए चित्र में कुल मछलियों का कौन सा भिन्न तारा मछली है? तो बच्चों यहाँ पर टोटल कितनी मछलियाँ हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो यहाँ पर टोटल हैं ग्यारह मछलियाँ। अब बच्चों यहाँ पर भिन्न दिए गए हैं, ऑप्शन है सात बटे ग्यारह, ग्यारह बटे सात, चार बटे ग्यारह, आठ बटे ग्यारह। तो बच्चों इन ग्यारह मछलियों में से तारा मछली कितनी है? तीन है। तो बच्चों इसका भिन्न रूप होगा ऑप्शन नंबर सी, चार बटे ग्यारह। नेक्स्ट है, आप अपनी गणित की पुस्तक की लंबाई चौड़ाई मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग करेंगे? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है एक मीटर फीता, इंच टेप, सेंटीमीटर फुटा या फिर दो मीटर रस्सी। तो बच्चों इसके लिए हम किसका यूज़ करेंगे? सेंटीमीटर फुटा का। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, दिए गए चित्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर ये चित्र में हमें देखकर बताना है जो रेक्टेंगल शेप में जो स्थान है इसका क्षेत्रफल कितना है। तो बच्चों यहाँ पर स्क्वायर है जो कि एक स्क्वायर जो है इसकी साइड वन सेंटीमीटर की है। तो बच्चों हमें बताना है इसका क्षेत्रफल कितना है। तो ऑप्शन है छः वर्ग सेंटीमीटर, दस वर्ग सेंटीमीटर, बारह वर्ग सेंटीमीटर, आठ वर्ग सेंटीमीटर। तो बच्चों यहाँ पर हम स्क्वायर काउंट करेंगे कितने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो बच्चों इसका क्षेत्रफल कितना है? आठ वर्ग सेंटीमीटर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, प्रीति के पास निम्नलिखित संख्या दिखाने वाले कुछ ब्लॉक हैं। तो बच्चों ब्लॉक पर संख्याएं लिखी हुई हैं पाँच, नौ, दो, सात, तीन, चार। सबसे छोटी संख्या बनाने के लिए उपरोक्त ब्लॉक की व्यवस्था क्या होगी? तो बच्चों हम इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले छोटी संख्या के ब्लॉक को लिखेंगे, उसके बाद उससे बड़ी संख्या के ब्लॉक को, उसके बाद कौन सी संख्या लिखेंगे, चार, उसके बाद इससे बड़ी संख्या के ब्लॉक को, उसके बाद बच्चों इससे बड़ी संख्या के ब्लॉक को और उसके बाद में सबसे बड़ी संख्या के ब्लॉक को। तो बच्चों आंसर क्या होगा, option number B. It means हम इन ब्लॉक्स को किस व्यवस्था में करेंगे, असेंडिंग ऑर्डर में, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाएंगे। तो इसका answer option number B. Next है, नीचे दिए गए कथनों को देखें और सही कथन चुनें। बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है, यहाँ पर देखेंगे बच्चों फर्स्ट ऑप्शन में क्या है, यहाँ पर बच्चों ट्वेल्व सेवेंटी एट थ्री है। यहाँ पर क्या है बच्चों, ट्वेल्व सेवेंटी नाइन थ्री। तो बच्चों इसमें नाइन जो है बड़ा है, ये जो यहाँ पर बच्चों निशान है ये इधर होना चाहिए, ये बड़ा है तो बच्चों ये गलत है। यहाँ पर बच्चों क्या है सिक्सटीन नाइन्टी थ्री फाइव, यहाँ पर क्या है नाइनटीन सिक्स थ्री फाइव। तो बच्चों इक्वल का यहाँ पर निशान है जो कि ये बराबर नहीं है दोनों, तो ये भी गलत है। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पर क्या है Forty one four nine eight, यहाँ पर है forty two four nine eight. तो बच्चों ये जो संख्या है इससे बड़ी है, तो बच्चों यहाँ पर जो ये निशान है बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर है बच्चों ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी आकृति दर्पण सममिति दिखाएगी। तो बच्चों यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट ऑप्शन जो है इसमें यदि हम मिरर के सामने इस इमेज को लगाते हैं तो बच्चों यदि ये एरो जो है इस तरफ है तो ये भी जो है इस तरफ होना चाहिए, तो बच्चों ऊपर की तरफ है तो ये गलत है। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पर ये बच्चों लीफ है, तो बच्चों हम इसे इस तरीके से करते हैं तो बच्चों दोनों पार्ट जो हैं छोटे बड़े हैं। यदि बच्चों हम इस तरीके से करते हैं तब भी जो है इसकी जो आकृति है दर्पण में बराबर नहीं दिखाई देगी। ऐसे ही बच्चों ये है, इसे हम इस तरीके से भी सममिति रेखा नहीं खींच सकते हैं, it means इसे दो भागों में बराबर विभाजित नहीं किया जा सकता और ना ही बच्चों इस तरीके से। It means यदि हम इसे मिरर के सामने रखते हैं तो बच्चों अलग आकृति बनेगी, पूरी आकृति नहीं बनेगी। अब बच्चों देखते हैं इस आकृति को, यदि बच्चों हम मिरर के सामने इस तरीके से लगाते हैं तो बराबर दो भागों में, it means ये जो है मिरर इमेज बनेगी। बच्चों यदि हम इस तरीके से यहाँ पर मिरर रखते हैं तो इसमें जो है बच्चों इसकी पूरी आकृति बनेगी। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है नीचे दिए गए पैटर्न को पूरा करें। तो बच्चों यहाँ पर है nine, sixteen, twenty five, thirty six, sixty four, eighty one. तो बच्चों यहाँ पर है फर्स्ट है बच्चों तीन का स्क्वायर, तीन तिया नौ, ये है बच्चों चार का स्क्वायर, चार चौक सोलह। आगे है बच्चों पाँच का स्क्वायर, पाँच पंजे पच्चीस, यहाँ पर है फिर छः का स्क्वायर, छः छंग छत्तीस, तो बच्चों कौन सा आएगा सात का स्क्वायर, तो क्या होगा सात सत्ते उनचास। तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है बहत्तर, बावन, उनचास, चौंसठ, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उनचास। अब है क्वेश्चन नंबर एट, एक किसान ने वर्षों से हुई आलू की पैदावार का चित्रलेख बनाया, चित्रलेख पढ़कर प्रश्न का उत्तर दें। तो बच्चों प्रथम वर्ष है यहाँ पर आलू की संख्या, एक आलू जो है वो दस किलोग्राम के बराबर है। तो पहले वर्ष में कितने आलू हैं यहाँ पर तीन है, it means तीस किलोग्राम आलू हुए। द्वितीय वर्ष में चालीस किलोग्राम हुए। तृतीय वर्ष में यहाँ पर कितने आलू हैं पाँच, it means पचास किलो आलू हुए। चौथे वर्ष में बच्चों यहाँ दो आलू हैं तो बीस किलो आलू हुए। और पांचवें वर्ष में कितने आलू हैं यहाँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो कितने आलू हुए साठ किलो। अब बच्चों क्वेश्चन है किस वर्ष में किसान ने पचास किलोग्राम आलू उगाए। तो ऑप्शन है पहला वर्ष, दूसरा वर्ष है, तृतीय वर्ष और पांचवा वर्ष। तो बच्चों यहाँ पर आंसर क्या होगा, अब यहाँ पर देखेंगे बच्चों पांच आलू जो हैं किस में हैं, तो बच्चों तीसरे वर्ष में पांच आलू हैं, it means पचास किलो आलू हुए तीसरे वर्ष में। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी तृतीय वर्ष। अब है question number nine, question mark के स्थान पर उचित संख्या भरें। बच्चों यहाँ पर है एक लाख उनतीस हज़ार चार सौ बत्तीस। यदि हम इसे एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखते हैं तो कैसे लिखेंगे, सबसे पहले बच्चों एक लाख, उसके बाद बच्चों बीस हज़ार, बीस हज़ार के बाद क्या आएगा बच्चों, क्या आएगा नौ हज़ार, हमें बीस में नौ प्लस करने हैं तभी तो उनतीस हज़ार होंगे। तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है नब्बे हज़ार, नौ हज़ार, नौ सौ और नौ लाख। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बीस हज़ार के बाद आएगा बच्चों नौ हज़ार, उसके बाद चार सौ तीस और दो। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर दस, एक नाव एक घंटे में चार किलोमीटर की यात्रा करती है, उसे दस किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा? तो बच्चों एक घंटे में जाती है चार किलोमीटर, दो घंटे में कितने किलोमीटर जाएगी? आठ किलोमीटर। अब बचे बच्चों दो किलोमीटर। तो बच्चों दो किलोमीटर कितनी देर में जाएगी? तीस मिनट में। तो बच्चों कितना समय लगेगा उसे? दो घंटे तीस मिनट। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है रूपाली की बैटरी साइकिल एक हज़ार पाँच सौ मीटर, it means पंद्रह सौ मीटर तक जाने के लिए चार्ज है। एक किलोमीटर दो सौ मीटर जाने के बाद उसे कुछ काम याद आ गया, it means एक किलोमीटर दो सौ मीटर को प्लस कर लेंगे कितना हो जाएगा? बारह सौ मीटर। तो बारह सौ मीटर जाने के बाद उसे कुछ काम याद आ गया, बताइए कि वह दिए गए विकल्पों में से किस जगह जा पाएगी। तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं पाँच सौ मीटर दूर सब्जी मंडी, दो सौ पचास मीटर दूर फूल वाला, आधा किलोमीटर दूर राशन की दुकान, एक किलोमीटर दूर बाजार। तो बच्चों उसकी बैटरी साइकिल जो है केवल कितनी दूर जाने के लिए चार्ज है? पंद्रह सौ मीटर। अब बारह सौ मीटर जो है वो जा चुकी है, तो कितना बचा है? तीन सौ। तो बच्चों वह कहाँ तक जा पाएगी? लगभग दो सौ पचास मीटर दूर फूल वाला है उसके पास ही जा पाएगी, क्योंकि बच्चों पाँच सौ मीटर ज़्यादा है। यहाँ पर बच्चों आधा किलोमीटर राशन की दुकान है तो आधा किलोमीटर में होते हैं पाँच सौ मीटर, ये भी ज़्यादा है बच्चों। डी ऑप्शन में एक किलोमीटर है तो बच्चों ये भी बहुत दूर है, तो यहाँ भी नहीं जा पाएगी। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दो सौ पचास मीटर दूर फूल वाला जो है वहाँ तक लगभग पहुँच पाएगी। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक किलो रुई और नौ सौ नब्बे ग्राम लोहे में से किसका वजन ज़्यादा है? तो बच्चों ऑप्शन है नौ सौ नब्बे ग्राम लोहा, एक किलो रुई, दोनों समान या फिर नौ सौ नब्बे ग्राम रुई। तो बच्चों आंसर क्या होगा? एक किलोग्राम रुई, क्योंकि बच्चों यहाँ पर हम दोनों को तोल रहे हैं, वजन दोनों का जो है क्या है, लोहे का कम है और एक किलो रुई it means रुई का ज़्यादा है। तो बच्चों यहाँ पर आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एक किलो रुई। नेक्स्ट है कौन सा भिन्न पूरे के बराबर है? तो बच्चों यहाँ पर है एक बटे तीन, तो बच्चों इसका अंश और हर जो है बराबर नहीं है। नेक्स्ट है बच्चों चार बटे चार, तो इसके दोनों अंश और हर जो है दोनों बराबर हैं। सी में है बच्चों दो बटे चार, तो बच्चों ये भी समान नहीं है। एक बटे दो, तो ये भी समान नहीं है। तो समान कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है एक त्रिकोणीय क्षेत्र की भुजाएं अस्सी मीटर, साठ मीटर और चालीस मीटर हैं। इस क्षेत्र की बाड़ के लिए तार की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो बच्चों आप देख सकते हैं ये त्रिकोणीय क्षेत्र है, इसकी ये भुजा अस्सी मीटर की है, ये है बच्चों साठ मीटर की, और ये कितने मीटर की है? चालीस मीटर की। तो बच्चों हम इसे प्लस कर लेंगे, चालीस और साठ कितने होते हैं? सौ मीटर, सौ और अस्सी एक सौ अस्सी मीटर। तो बच्चों यहाँ पर आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए एक सौ अस्सी मीटर।
अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। टेबल पर बारह कार्ड हैं। दीपक ने खुशी, अलका और आशी के बीच समान रूप से कार्ड बांटे। खुशी द्वारा प्राप्त कार्ड का भिन्न रखिए। तो बच्चों कार्ड कितने हैं? बारह। दीपक ने किस किस को दिए हैं? खुशी, अलका और आशी को। तो हमें कार्ड को तीन जगह डिवाइड करना है, तो उन्हें कितने कितने कार्ड मिलेंगे? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है सात बटे बारह, छः बटे बारह, पाँच बटे बारह और चार बटे बारह। तो बच्चों आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, चार बटे बारह। कैसे बच्चों? कार्ड हैं बारह, अब हम इसे जो है तीन से डिवाइड कर लेंगे। तीन को दिए हैं तो तीन चौक कितने होते हैं? बारह। इट मीन्स प्रत्येक को चार कार्ड मिले। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.